नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो, हम लेकर आए हैं जीके का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, जिसमें आज हम बात करेंगे चारों बौद्ध सभाओं के बारे में। क्योंकि बौद्ध धर्म से संबंधित अन्य तथ्यों की तुलना में बौद्ध सभाओं से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए इस वीडियो में हम केवल चार बौद्ध सभाओं की बात करेंगे और इसका जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें हम बौद्ध धर्म से संबंधित अन्य जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं उन सभी की बात करेंगे। तो यह वीडियो प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल तथा अनेक प्रकार के नोट्स यदि आप प्राप्त करना चाहते हो तो आज ही हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं आज के टॉपिक की ओर। आज के टॉपिक में सर्वप्रथम दिया गया प्रथम बौद्ध सभा। तो प्रथम बौद्ध सभा का समय काल क्या रहा होगा? प्रथम बौद्ध सभा आपके चार सौ तिरासी ईसा पूर्व या चार सौ तिरासी बीसी में आयोजित हुई थी। किस स्थान पर हुई? तो स्थान था राजगृह। किसके शासनकाल में हुई? तो अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी। और प्रथम बौद्ध सभा का अध्यक्ष आपके महाकश्यप को बनाया गया। और प्रथम बौद्ध सभा में ही आपका बौद्ध धर्म सुत्त पिटक और विनय पिटक में विभाजित हुआ था। नेक्स्ट दिया गया है दूसरी बौद्ध सभा। दूसरी बौद्ध सभा का समय रहा था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। स्थान कहाँ था? तो वैशाली में आयोजित हुई। किसके शासनकाल में हुई? तो कालाशोक के शासनकाल में हुई थी और जिसका अध्यक्ष बनाया गया सभा कामी को। नेक्स्ट दिया गया तीसरी बौद्ध सभा। तीसरी बौद्ध सभा का आयोजन आपके 250 ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। किसके शासनकाल में आयोजन हुआ? तो अशोक के शासनकाल में आयोजन हुआ था और जिसका अध्यक्ष बनाया गया था मोगलीपुत्र तिस्स को बनाया गया। और अभिधम्म पिटक का संकलन भी किस बौद्ध सभा में हुआ? तो तीसरी बौद्ध संगीति में हुआ था। नेक्स्ट और लास्ट बौद्ध संगीति है कि चौथी बौद्ध संगीति, जिसका समय रहा था सौ ईस्वी या सौ एडी कह सकते हैं। कहाँ पर हुआ? तो कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था। किसके शासनकाल में? तो कनिष्क के शासनकाल में। कनिष्क कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था और जिसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? अध्यक्ष वसुमित्र को बनाया गया। अश्वघोष और वसुमित्र आपके कनिष्क के दरबार में रहने वाले विद्वान थे। और चौथी बौद्ध सभा में बौद्ध धर्म का हीनयान और महायान में विभाजन हुआ था। महायान का आदर्श क्या था? महायान का आदर्श था बोधिसत्व। और बोधिसत्व का मतलब होता है कि दूसरे, दूसरों के कल्याण के लिए अपने निर्वाण में विलंब करना। और हीनयान का आदर्श था अरहत पद। और अरहत पद का मतलब होता है कि साधना के माध्यम से निर्वाण प्राप्त करना। तो ये थी चारों बौद्ध संगीतियाँ। यदि जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियो आप तक समय पर पहुंच जाए। और TELEGRAM को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी और अन्य भी अनेक प्रकार के नोट्स मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।